कि यद्धिन नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सबका हमारे खास प्रोग्राम स्प्रूपस्टार स्पेशल में siamo से डूस्टिन स्पेशल सितारों से जुड़ी या यूं कहलें कि सुपर स्टारों से जुड़ी कुछ ताज़तरीन और नई-णई खबर जो हर रोज आपको सुनने को मलती हैं और एक बार फरसे हम लेकर वही खबरों को हाजिर हैं नई-णई खबरों को लेकर हाजिर हैं पहली खबर प्रियं का नी जो सवाल किये हैं या फिर प्रियंका नी जवार दिया है वो सभी को हरानी में डाल सकता है प्रियंका यहामार को आगे दिखाएंगे फिल ऐले खबर बता देते हैं जो प्रियंका पंडेच से ही जुड़ी है प्रियंका ने बेशक से इस गानabil को लेकर अपनी सफाई दी हो लेकिन इसके अलावव अनुरै ये भी बताया है कि दुलहिं चाही पाकिस्तान में उनका क्या रोल है और क्या रोल है क्या भॉमेका है इससे जुड़ी जानकारी भी आगे दिखाएंगे अगली खबर बता दीते हैं जो खेसारी लाल यादव की फिर्म दबंग सरकार से जुड़ी है दबंग सरकार का एक गाना कल रिलीज होने वाला था इसकी जानकारी पहले से ही सोचल मीडिया पर दे दी गई थी लिकिन रिलीज डेट सामने आने के बावजूद ये फिल्म समय ये गाना समय से रिलीज नहीं हो पाया यानि भीते दिन पहले दबंग सरकार का जो गाना रिलीज होना था जो गाना रिलीज नहीं हो पाया है अभी तक इस फल्म का सिर्फ एक गाना रक्षबंदन के अपसर पर रिलीस किया गया था इसके अलावा काजल रागवानी के भी गानों को रिलीस कर दिया गया है जो इसमें promotional song काजल रागवानी ने किया है तो क्यों नहीं गाना रुलीज हुआ है इस जुड़ी खाज ख़बर दिखाएंगे आगे अगले ख़बर पवन सिंग से जुड़ी है पवन के पास समय की कमी है इसलिए उनकी सपत फिल्म की शूटिंग सोनाले का अकेले ही कर रही है सेकिंड सेड्यूल से पवन सिंग भी इस फिल्म की शूटिंग में व्यस्त हो जाएंगी क्योंकि अभी वो इश्क पर जोर नहीं फिल्म की शूटिंग में जादा ध्यान दे रहे है और जस जगे पर पवन अपने इस फिल्म की शूटिंग कर रहे हैं वहां हजारों की संख्या में सेट पर लोग लगातार मिलने के लिए पावन सिंग से पहुचते हैं भी, आए दिन देखी जाती है, आए दिन के fans की कोई ना कोई तस्वीर सामने आती है, एक बार पर से आई है, तो पावन सिंग की fan से जोड़ी, पावन सिंग की fan following से जोड़ी कुछ समय पहले भोश्पी के चॉकलेट बॉई यानि की परदी पांडे चिंटु की फिल्म दुलहन चाही पाकिस्तान से पाच्टु का ट्रेलर रिलीज हुआ था ट्रेलर तो कई लोगों को पसंद आया लेकिन वहीं पर ट्रेलर का एक गाना जो है वो चिंटु ने गारगी पंडित के साथ फिल्माया था जिस गाने को लेकर मीडिया में भी कुछ बाते हुई थी जिहां लेकिन उस गाने पर गारगी पंडित का क्या जवाब रहा आईए आ करते हैं फिल्म हीरो पदी पांडे चिंटु है डिरेक्टर अश्कमार पांडे फिर यह जो सूट जो गाना ट्रेलर में चल लहा है यह गाने को लेकर काफी लो कमेंट्स कर रहे हैं अच्छे भी यह बुरे भी हैं उस पर कुछ गाना चाहेंगी उनकी मर्जी है वो देखना चाहें तो मैं कुछ देख वाल इंट्रव्यू दूँगी उसमें आपको गाने का लिस्ट दूँगी और गाने का वीडियो भी दिखा दूगी कितने अच्छे अच्छे गाने बड़े बड़े भूच्परी सिनीमा की फिटनेस क्वेन के नाम से फेमस गारगी पंडित और पंडित ने शोशल मेरिया पर दुरगा पूजा पर रिलीज होने वाली फिल्म दुलहन चाही पाकिस्तान से पाथ टू को ले गए जान सुनिये जरा क्या कहा उस फिल्म में अपने रोल को ले करके दुल्वेंच ही पाकेतना टू में कारी बंडीट किस तरह किरदार रहें? कारगी बंडीट का बहुत अच्छा है थोड़ा सा अलग है मतलब मैं राजकुमर पंडी जिनुने मुझे भूषपूरी इंडस्ट्री में लॉंच किया है प्रदित पांडे चिंटू के साथ में लॉंच शूइती जीना तेरी गली में और वो फिल्म से लेके हर बार जितनी बार हमने साहन साथ में अलर केरेक्टर मुझे प्ले करने को मिला है तो इसमें भी एक छोटा सा किरदार मैंने निभाया है लेकिन वह बहुत अच्छा किरद बेकर जिस गानी में खैसालिलाव यादवनिक Windows इस प्रमोशनल गानी को शूट किया है और इस गानी को और प्रब्दिय-शूर यू वीडियो के जिदर के हैं dziRun कल जोगाना यूरी सोशल मीडिया पर स्वाक निशनल मीडिया पर शाम को पांच बजे रीली सोगा है इसँनों ने बताया था लेकिन हम लुगों को घषारि लां य्दब की गाने को दर्शक काफी समय से इंतिजार रहे थे लेकिन वह गाना शाम तक रिलीज नहीं हो पाया और दर्शक को औहुए चारिलाल यादव के तरफ से फिर से एक बार निराशा हाथ लगी और अभी तक ये पता नहीं चुल पाया है कि आकिर खिसारी के इस गाने को अब तक रिलीज नहीं होने की पीछे की वजह क्या है और दर्शक को अभी भी इस गाने का रिलीज होने का बेसबरे से इंतिजार है बोजपुरी सिनेवा में ट्रेंड सेट करने वाले निर्माताओं में से अनंजर अगुराज एक बार फ़र से बॉक्स ओफिस पर धामाल मचाने की तैयारी में है यही वज़ा है कि अभी हाली में उन्होंने जुगले स्टार देनेश लाली आदव के साथ दो बड़ी फिल्मों की घोशना कर दी और इंडोस्टे की हार्ट बीट बढ़ा दी है अनन्या क्राफ्ट और विज़न के बैनर तले अनंजर अगुराज और अजीश मिश्रा की त्रीमोर्ती एंटर्टेन्मेंट मीडिया ने अपनी दो फिल्में वंदे मात्रम और पटना से पाकिस्तान 2 के लिए दिनेश लाली आदव निरहुआ को साइन किया है बता दें कि साल 2014 से पहले तक बदहाली के दोर से गुजर रही बोजपुरी फिल्म इंडोस्ट्री को रगुराज नहीं अपनी फिल्म पटना से पाकिस्तान बदलाव का संकेत दिया था तब अनन्या क्राफ्ट और विजन के बैनर तले रगुराज ने दिनेश लाली आदव निरहुआ के साथ पटना से पाकिस्तान फिल्म बनाई और फिल्म ने रिलीस के साथ ही बोक्स ओफिस पर तहल का मचा दिया था अब एक बार फ़र से पटना से पाकिस्तान का सीक्वल अनन्या रगुराज दिनेश लाली आदव निरहुआ को लेकर बना रहे हैं इस बारे में उनका मानना है कि पटना से पाकिस्तान 2 पिछले फिल्म की कड़ी को आगे बढ़ाएगी इसलिए हम दिनेश लाल यादव निरहुआ के साथ फिल्म कर रहे हैं हमारी फिल्म के लिए वो पॉर्फेक्ट है तो वहीं अनन्या ने दूसरी फिल्म बंदे मातरम की गोशना भी कर दी है और इसमें भी दिनेश लाल यादव उनके हीरो होंगे फिल्म बंदे मातरम के नरदेशन की कमान रजनीश मिश्रा को सौपे गई है निरहुआ की तरह रजनीश मिश्रा के साथ भी अनंजे रगुराज की खूब निबती है और इनकी जोड़ी के सारी लाल यादव स्टार फिल्म महंदी लगा के रखना बना चुकी है जो काफी बड़ी हिट साबित हुई थी इस फिल्म ने भोजपुरी सनिमा को नई दिशा दी इस फिल्म के बाद अनंजे रगुराज की पेचान इंडोस्ट्री में लीक से हटकर फिल्म बनाने वाले निर्माताओं और पुकता तोर पर होने लगी फिर अनंजे ने मेंदी लगा के रखना का सीक्वल भी चिंटू के साथ बनाया और लोगों को बता दिया कि वो भोजपुरी सनिमा के सबसे मजे हुए निर्माता है अलाके अब सीक्वल को मंजुल ठाकोर ने डाइरेक्ट किया था मगर रजनीश मिश्रा से अनंजे की बहुत निपती है इसलिए इस बारे में अनंजे ने अपनी एक नायाव स्टोरी वाली फिल्म वंदे मातरम की कमान रजनीश को सौपी है बोजपुरी के पहली ऐसी फिल्म होगी जो इंटरनेशनल स्पोर्ट्स पर अधारित है ये एक मोटिवेशनल स्टोरी है कौल मिला कर देखा जाए तो अनंजे रगुराज एक बार फर्स से निरहुआ को लेकर दो बड़ी फिल्मों का निर्मान कर रहे हैं जिसके गोशना भी हो चुकी है और इस पूरी इंडोस से के नजर इन दोनों फिल्मों पर लगातार बनी हुई है जानकारों का कहना है कि अनंजे और निरहुआ जब भी साथ आते हैं बोक्स ओफिस पर उन फिल्म को खूब रिस्पॉंस मलता है अनंजे गुराज के पियारो रंजन सिना ने बताया है कि अनंजे दर्शिकों की नवस को जानते हैं और उन्हें पता भी है कि अच्छे फिल्मों का प्लेस्मेंट कैसे होना चाहिए इस कारण से भी वो भौजिवूट के सफल और अलग फिल्में करने वाले निर्माताओं की शुरेनी में शुमार होते हैं भोजब्री फिल्म इंडस्ट्री के सुपरस्टार पवन सिंग की हाली में एक नई फिल्म में भोजब्री इंडस्ट्री में खलवली मचा दी है जिस फिल्म का नाम है शपत जिस फिल्म में पवन के साथ हिरोईन सुनाली का परशाद नजर आने वाली है और इस बात की जानकारी देते हुए कहा जा रहा है कि इस फिल्म सबत की शूटिंग इंदिनों मुंबई के फिल्म स्टान स्टूडियों में बहुत जोरो सोरो से चल रहा है जिहां इस फिल्म में पवन सिंग के अलावा रोशन राजपूल सुनालिका परशाद चांदनी जिस फिल्म का नाम है इश्क पर जोर नहीं की शूटिंग राची में कर रहे हैं जिसकी कई तस्वीरे भी इंदिनों सोचल मीडिया पर काफी जादा वारल हो रही है वैल आप देखना ये है कि आखिर पवन सिंग के इस फिल्म की शूटिंग कब तक पूरी होती है और पव पवन सिंग इस समय पर अपनी फिल्म इश्क पर जोर नहीं की शूटिंग राची में कर रहे है और हर रोज उस फिल्म से सेसकी से कई तस्वीरे आती रहती है झिन तस्वीरों में पवन सिंग अपने फैंस के चारों तरफ से पंग ई सेलफी ले रहे हैं और इस तस्वीर को देखने के बाद आप लोगों को अंदाज अलग सगया होगा कि पवन सिंग के फैन लेस्ट कितमी लंबी है और हर कुछ उन्हें कितना जादा प्यार करता है वैल आप लोगों को जाते-जाते बता दे पवन सिंग की इस फिल्म की अच्छी खबरे ही आपको दिखाऊंगी और अगले प्रोग्राम में ही अच्छी खबरे लेकर आऊंगी कि अभी मेरे पास अच्छी खबरे देने के लिए कुछ नहीं है तो फिल्हाल के लिए मुझे दीजे इजाजत अगले प्रोग्राम में होगे मुलकात ऐसे ही Let's go!